तुम तीनु सारी हरो का का हमाएं बारी में कात्र हमाएं बाई भाई में भरागाओ मापी मांगो तो यो कान पकड़ दो यो मांगो नहीं तो अब आई पोल खोले कि कितने उपद्रों करते हुआ अब ना बोलियो तुमने जो भी कहें ती अगर गुरूजी तो यह सुधर भीजें नहींता जिरुन्दी सुधर निira जावी सही बात है खट्री के वरे हम बागे सरवाले यहाँ है अबना उपद्रों करियो नाईता तुमाई बहुत ज्यादा पोले हैं इन से ज्यादा तुमाईया हैं एकदम करिया ही करिया को खोले है बैठ जाओ अच्छे हो लेकिन ऐसा बोला नहीं चाहिए हमें बहुत बुरा लगा जब हमने बाई भाई में सुना हमें इनको बहुत बहुत बुरा लगा यही से नहीं हमने बुलावा है जानबूच के हैं बैठो मतलब उसें बोलो जी यह ना सुना थो हमाएं सन्यासी बाबा हां तो घट-घट की सुनाती है बलो सीता राम इता राम तो ब्रम्हा मिश्णु महेश्ट्रटे कहते तुमों ने अच्छा पूछो क्या बिस्टे है तुमारा हमाई बड़ी मम्मी आई है कोटा राजिस्तान से पिछली आप कहां के हो हम सागरी के हैं पता दो सम्दों हम सागर में रहते हैं किरदारी पुरम के पास अभ नया मकान बनाया है गुरुजी के आशिरवाद से और अब बागी सब गुरुजी ने बता दिया है अब सब परिवर्तन है हां बताया धोडिये पकड़ो हुआ है लाखन लोगन में चोरा पकड़ो प्रश्ण करो और पूछो हमाई बड़ी मम्मी आई है कोटा राजिस्तान से हमाई बड़ी बेहन है तीन सिस्तर उनकी शादी के संबंद में कोई नहीं बन पारायोग नहीं बन उनका नाम क्या है बड़ी मम्मी का मुन्नी बाई है एक प्रश्ण हो रहे गया एक हमने असा लिखा बहुत बिचित्र सोचते थे वह एक उल्टी बात बोली थी इसलिए कि इनको बुलाया गया है मुन्नी बाई की संतती की बिवाह में रुकाबट बन रही है मंगल काज में रुकाबट बन रही है कुल देव रुष्ट हैं पूजन करवाद हैं आपके भाई विसन करते हैं नसा करते हैं जो मजले भाई हैं पगवा पियत भयंकर बेभी सुदर जहें है आप से हमसे के बाला जी से का हुई नहीं कि किरपा बर से बाद सुधर जाएं भी कि सुधर जाएं एक मंत लिखा है और इनकी हमें जाएं पिली की पूझा रहें, connect से खोड़ी खोणते हैं और ये कुल पूजा से बहुत दूर है ऐसा परचा कह रहा है तो इनसे कुल पूजा के लिए कह दें हम सेना भेद देते हैं और बाला जी न चाहा तो दो हजार तेश के लाष्ट में और चौबीस प्रारंब में योग बन जाएगा जावाशीरबाद है चलिए टोपी मास्टर आईए साधू जी ओ साधू जी दोना हाथ उठा के बोलो बागेश्वरधामे की सन्यासी बाबा की माइक लीज़ी कहा से आये हैं आप सागर सुछ सागर में कहा रहे होते हैं दीन दिया नगर पहली बार आये हो किसी को अपना बिशाय या समस्या तो नहीं बताई है किसी ने पूछा तो नहीं है आप से ठीक पड़े लिखे हो हमने लिख लिया आप अपना पुछन करो क्या पुछो और यह वह यह क्यों लड़ रहे हैं हम इतना तो बता और कुछ निखा है यह प्रशना और लिखाए परिक्षात्मक आए हैं जब आप दीजिए तो रंध नहीं तो मुर्गा बनवाएंगे पोल भी को लेंगे यह मुर्गा भी बनाएंगे परिक्षात्मक आए हैं बोलिए क्यों क्यों हमने आखिर तुम्हें क्यों बुलाया इसका कारण तो समझो तुम क्यों बुलाई कि जल्दी बोलिए तो परिक्षात्मक आए है हम मुर्गा बनाएंगे और सेबळार बनाएंगे बोलो आसीर बात बिसाए नहीं है बात यह है कि आप ऐसे क्यों मूँ चलाते या ऐसे क्यों आये बस बात यह है जब तक आपने हमें देखा नहीं था हमें समझा नहीं था हमारे पास नहीं आए थे आपको अधिकार या राइट नहीं है किसी के भी बारे में बोलने का है कि अरे बो भी लिखा कर तुमने क्या बोला है हमने बो भी लिखा है करशन करो एक प्रशन लिखा है वो बोलो तुम देर मत करो जल्दी करो मेरा आगे की बारे में बता दें है ठीक है माइक लखो नजदी काओ अब पढ़ो पर हाया ना बोला है अब इसके बाद अगर कोल खोले तो ये तुमारी निजी सर्द है हमारी नहीं ठीक है ना खोले बहुती परेशान है आप भविस्म समाज सेबा करेंगे रतना राय जी चुंता ना करें नाम जानने वह समझने भर आए हुए है अब कान पकड़ो कान पकड़ो कान पकड़ो पहले छमा मंगो इन से यह नाम तुम्हारा किसी के पास लिखा नहीं है ना तुम्हारे आधार कार्ट पर लिखा है ना सागर में ठीक से कोई जानता है ना तुमसे कोई पर्चित है अब माईक लो आप आये थे अच्छे गुरू की तलास में के सच्चा गुरू कौन है पाखंडी बहुत है ये भी लोगों से पूछ करके तो नहीं बता देते हैं या कोई ट्रक का प्रियोग तो नहीं करते हैं इस समझने के लिए आप दरबार में खड़े हुए थे हाँ या ना अपकान पकड़ो छमा मांगो सिता राम माइक रखो अगर अगर प्रिया कर लिया है ये कि सिकायत ना मिले हमें खुश रहो है कि साधू जी कि मंत्र है हमारे नहीं इनके इनके हो जाओ हमारे भक्तमत बनवाज से इनके जीवन भर के लिए हो जाओ इन नहीं न तुम्हें बुलाया है और डाउट करना चाहिए लेकिन जब तक किसी के नजदीक न पहुंचो तब तक बहुत अच्छे आज मी हो बैसे तुम आशिरबाद कि आजा बिटा सुम्याना हाँ अच्छे से बैठ जा बिटा कि सीता राम ये भाई साव आये थे देखने के लिए कि हमें कोई प्रशन नहीं करना है हम देखते हैं ये बता पाते हैं या नहीं हो पता आगी को लगो हमें हो गई कैसा लें दस साल हैं तो दर्वाल लगा उते ही हो गई आज लो हमने एक उखनी छोड़ो सबकी पोल खोली सागर में भी ऐसे आजमी है अबे बिटिया कहां रहती हो पढ़ लेती परचा कहां रहती हो वह नहीं है अच्छा इधार आजाओ तो तुम्हें परचाब पढ़वा ले हैं कि क्या नाम है तुम्हारा शॉम्या यहां तुमने किसी को बताया था क्या हमें किसे पता चल गया रस्ते में सीता राम करती आई थी इसलिए हमें पता चल गया कितरा अच्छा भाव है अच्छा तुम्हारे साथ में कोई नहीं है अच्छा इनके माता पिता जी है जो भी यहां इनके माता पिता जी सुन रहे हूं वहीं से सुन लें यह बच्ची बहुत परिसाने मंद बुद्धी है इसका दिमाग तेज नहीं रहता वह इस्थिर नहीं रहता पढ़ने में भी कमजोर है बीच बीच में चिड़चड़ा पन भी हो जाता है यह पूर्टया जाम बोलो जाओ साधू जी ओ साधू जी अंगला आदेश लाल टी-शर्ट हाप पहने जो इस दाइने पंडाल में खड़े हुए हैं युवान भाई साहब आजाईये जी इसके बाद दूसरा आदेश सिता राम कहो बिटिया तु आजाईये हाँ जल्दी आजा बिटिया इसके बाद राम कहो साधू जी सिता राम कहो सबसे लास्ट में अंत में बिजय नाम अरजी स्विकार हुई है जिनके घर पर देवी का इस्थान है नाम बिजय है और आप अपनी माता के यहां पर सुबह से दीपक प्रजलुत करके अरजी लगा कर आए हैं आप पंडाल के दरबार में आजाईए आपकी अरजी स्विकार है नद्धी काओ दादाजी और नद्धी माइक ले लो कहां से हैं कहां प्रता है जा शीवर आगे आगे शीवर आगे आगे भोपार रोल से हाठ किलूमीटर दक्ष में आरए इते का कर रहे कका अब पूरी कथा सुनियो लेकर अच्छी बात है अब बची यह कथा आओ नजदी का आओ बोलो क्या प्रशन है आपका और कोई बात है हमने ऐसा कृपा बनी रहेगी दर्शन करने आए हैं घुटनों का दर्द भी नहीं होगा भजन खूब बड़ेगा आशिरवाद है हमने भी इतना ही लिखा हाँ हाँ सीता राम एक दम सही माइक लेलो माइक से बुलो एक दम सही गुरूजी जैहो सब जनहां ले आईयो सब जनहां ले आईयो धाम पर वागेश्वर धाम हो अच्छी बाद में उताई जाड़ा लगा दें हो अब मैंने जामें एक मंत्र लिख दो अपने ऐसा ही स्वस्त्रे हो एसा ही भक्ती में मालिक की मन लगो दें जाओ ज्यार है और हमाएं गुरूजी कह रहे हैं कि आप जो है एक बेन नव चंडी पाट सुन्वादेएं तुमाही माता भूत प्रशन है नव चंडी मतलब दुर्गा सबसती जो भर करवा देए एक बार साब फले भूले रहें नव रात्त्री में नोव रात्त्री में साधू जी थोड़ा जल्दी आजाईए जय हो जय हो बगवान बस बहन बस बहन माइक लो बहन साध्र से साधर में कहां से है फ़लड़ Swagher कुड़यो तक ही और है क्या आपके यहां जाह नहीं है क्योंकि सागर्सागर में आपके कुड़यो इस तापत नहीं है और आपने उनको द scientist पूछो बहन क्या प्रुशन है कि मेरी बहन है ना दो दिन तीन से हो रहा है काफी टाम से लड़के से अफेर चल रहा है अब वो घर चोड़के चली गई है और वो उची सी करने की जिद पे अड़ी है लेकिन यह चमक का रहे कि मैं आप किया जैसे आई हो मुझे फोन आए कि वो घर आ गई है लेकिन अब हम यह चाहते हैं कि वो स्कड़के से ना करें ना तो वेल सैटल है हमने ऐसा लेका बहन से हैरान है बहुत दो साल पहले से अफ्यार उनका चल रहा है दूसरी जगह साधी हो जाए ऐसी अरजी लेकर के आई है आपने बैठते ही अरजी लगाई तो बहन आपकी तुरंत घर पर बापस आ गई है जो भग गई थी अब गुरू जी कह रहे हैं कि उनका चित्र अत्वा उनको आप ले आई है मन बाला जी ने चाहा तो कट जाएगा आप ऐसी क्रिपा करें हो हम लोगों से मतलब भी नहीं रखना चाहा है आप हमें चित्र भ आप तो बहुत दिन से तैयारी कर रहे हैं जी पंडी जी अच्छा सेवा अंग्रिक में कायो की तैयारी की है यह क्या कहलाती है मद्र प्रदेश लोग से वायो की सरकारी है हमने ऐसा लिखा जोब योग में आप लोग सुभाया हो योग में चाहते हैं आंगे तैयारी तेज करो भी बरतमान में कमजोर है एक साल से मन भी आपका चाटित है फोकस नहीं कर पा रहे हैं और साथ में स्वा तैयारी तेज करो हमारी गुरू जी के रहे कि अगर अखंड रामायर का पाठ अम आवस्च्या को घर पर सुनाओ तो बहन तो सुधरी जाएंगी आपकी तैयारी भी तेज हो जाएगी आसीड़वा पंडी जी एक और तो सब्सक्राइब आपको यूट्यूब पे अभी सुनाने है आई हूँ अपने घर से आपके लिए सिफ लगा कि आई तीज और में बैटीटी और जस्मे बैटा नंबर आता है कि नहीं आता है मेरा हमको यूट्यूब पे भी नहीं देखा तीवी पे नहीं मैंने सिफ सुना है आपके लिए अचा केबल सुना है और आज मतलब नहीं आते आते भी मैं आई हूं सब कुछ होता गया है अरे बाबा धन्यवाद धन्यवाद खुश रहो बेहन सिताराम हमाए बाला जी हैं यह सब्सक्राइब बहुत उल्टे हैं बताव लो जिनने कभों टीबीन पहले निन देखो उनकी अरजी लगा दए जो सालन से हैराने उनकी सुननी रहे तुम भी बिचेत्राई हो तुम से भगवान नहीं बचाए है आई आऄ चाहिए भाई सब्राम राम भाई बाज भाई माइक ले तो सीधों कहां को आए रहारा क्या नाम है भिनाए फ्रमेते का कर रहे हैं लास्ट मैं माइक से मुलो एक दम पीछे गुरुजी आररर यहां कहीं नामाम लिखवा होतोगा कुछ हमें कैसे पता चल गया है हमाय गुरुजी यह ना देखो पिच्छत है यह बाला जी की मैं हमाय चमत का रही है गुरुजी आपके सामने बैठा हूँ कि अरे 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 जी तो लगा लेंदे पर तोरी सुन लें हो का का अचा लो अब चुप रही हो पहली बार आए हैं अब प्रशन करिए अपना क्या बात पूछने आई हैं काम वगैरा मेरा सारा थप हो गया है बहुत ज़्जादा कर्ज हो गया है परिवार का बहुत संथ नहीं विल रहे है कुछ प्रॉपर्टी है मुझे को निकालना चाहा है करज कितना हो गया है इसमें संख्या लिक करके आई कितना एक करोड के अंदर आये नजदी जूट बोले आपने मन बड़ा आसांत कर्ज है घर पूरा परेसान कोई सपोर्ट नहीं करता कर्ज चुकेगा दोहजार पचीस अठाइस मई तक आपके ऊपर जो है सतासी लाग के ऊपर का कर्जा लगभग में बरतमान में हो गया है जो चुक जाएगा आसिरवाद है गुर्जी एक प्रश्ण और हम कारे कौन सा करें जो कारे करते हैं अभी बता वहीं करें और यह अचानक में कैसे क्या हो गया हम पूरा परिवार पूरा भी खर गया मेरा एक बच्ची हुई तब से ही सब मार्ज से हम अकले साल से पूरा परिषान इस सिताराम एक लड़का और एक लड़की है सबसे घर में छोटे हमी है करने धरने वाले हमी है वहुदा कर दोफेश्थ है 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 हमें हमें बता ज्यादा परिश्थ है लिए हैरा है हम नहीं पूरा काम मुझें के काम करते था है है जायका काम हमने ऐसा लिखा आज से दो हजार अठारा में यह चीज हुई है फिर यह हुई है दोनों एक साथ पहले यह किया बंद गया फिर यह किया तो सब बरबाद हो गया और दिमाग भिखर गया दिमाग भिखरा तो फिर निर्णे लेने की छमता सुन हो गए साथ में नया काम कंट्रक्शन या अलग चीज का आप कर सकते हैं जिसकी तरब आपने सोचा है यह काम यही है इसी से आप सफल हो जाएंगे आशीला इसमें थोड़ा थोड़ा बरे लिटिल में इस पर म क्योंकि इसमें बंधनी है जब तक बंधन नी कटेगा कोई लाव नी किवह हम चर्चा करें एक यह है इसको थोड़ा सा बीच-बीच में यानदेना बहुत कंट्रोल क्योंकि गलत लोग अब बाहर के तो होते नहीं है अब ऐसा तो हम अभी बंद किये हैं नामाम बताना किसी कारण बस ठीक है माइक लेलू नाम नहीं लेना है ना इनके बारे में कहना है इनहींने तंत्रविद्या करवाई है जाओ अब नहीं चलेगी आसिरवाद है हमारा बताना नहीं है लेकित ध्यान दिया जी हमने बंद भी इसको कारण भी दिया है बिल्कुर आग गया कब अच्छ हम धाम करें चलो पेशी में तवाने ही पड़ेगा बोलो बागे सर्थाम की चलो आओ प्यारे लीजे माईक लीजे बोलो बागे सर्थाम की जजे स्री राम जजे स्री राम कहां से आए हो मकरोलिया से आए गुरु जी क्या नाम है अभी शेक विश्व कर्मा नजदी काओ बोलो क्या बात है जजे जजे जी की अंगोठी आख हो गई हिस्सोने की बहुत कीमती थी कितनी तीन अंगोठी थी ठीक और इसके घर में हमारे घर में गुरु जी गवणा रहा हूँ मैं बहुत गुरु जी पहली बार आपके परतक्चे दर्सन हो रहे है तो सर हमन नहीं पढ़ दे गुरु जी के सर बोलू के गुरु जी बोलू पिर भी गुरु जी और कोई बात पतनी की तबियत खराब है और मम्मी पापा का स्वास्त तगड़ बढ़ गयता है और बेहन की साधी होनी है बहुत हैरान है माता पिता बीमार बने हैं घर में एक नहीं को बिगन बना हैं पत्री को भी दिक्कत बनी हुई है चोरी हुई रिस्तेदार की सामगरी घर के ही सदस्त ने उठाई है किसी इस्त्री के हाथ में है जो रहस खुली आएगा और मिल जाएगी चिंता ना करें आसी रुबाद बोलो भागे स्वर्धाम की तुम भी कुछ कर नहीं पा रहे हैं लेकिन हमाँ नाम ना बताई कैसे हम चोरी डकैती मडर ये सब बोलते नहीं है ना बताते हैं लेकिन हमने तुम्हे संकेत दे दिया है और वहीं से रहस खुलेगा बाला जी कृपा करेंगे तुम सुया महनमान जी के भक्त हो अभी और खुब हनुमान जी के मंदर भी जाते हो और साथ में उनी का यसलिए तुमने टेट नमाइक ले सकते हो गुरु जी अभी मैंने 108 बार हनुमान 40 जी का जाप्त किया था कि आपके दरसन हो जाए और हनुमान जी ने महरवानी करी और आपके दरसन करा दिये गुरु जी 108 बार 40 की थी मैंने उनके चर्णों का प्रताप ऐसे ही बना रहे है और जो धन की दिक्कत बनी बिबाय को लेकर वो भी दूर हो जाएगी बोलो बागेश्वर धाम की बोलो बाला जी महराज की जैजै स्री राम चलो बगवार अंगला देश यहां बीच में दाइने हाथ के पंडाल में राम साधू जी साधू जी दोनों हाथ उठा के बोलो बागेश्वर धाम की सन्यासी बाबा की रजनी नाम की माता जी की अरजी स्विकार है आजाएगे कोई सामान वो साथ में लिये होगी सपेद दुपट्टा होना चाहिए नाम रजनी आजाएगे कहां रहते हैं अच्छा आएए नजदीक आईए इसर मंदर कहा रहते हैं इसरा से रहते हैं वत परेशान पंड़ जी अफ्ट पर जान से आफ्ट रहते हैं मुला दिमारे समस्ट बलावारो जोटो मौनी बोश्यार एक मनाएगे यहां से कितनी दूर है चार-पांच कलूमीटर आप तो सब जानते हैं ना राजी बाला जी सब जानते हैं हम नहीं जानते हम तो माध्यम हैं उनकी पेरना लगती है तो हम लिख देते हैं और वो हगवान की कृपास से लिखावट सत्त निकलाती है बस यही हमारे पास सुनके चरणों का प्रताप है और कुछ भी नहीं पूछिए क्या बिसाय है अच्छा क्या प्रश्ण और क्या परेशा नहीं है बीमारी दिक्कत अच्छा एक जन को मूह में दिक्कत है किसको है अच्छा तो पढ़े लिखे हो तुम पढ़िये सेबा करते बाला जी की लेकर बहुत परेशान है बीमारी बनी बच्चे को बड़े बाले को एक बालक मूह नहीं ठीक से बोल पाता छोटा बाला कृपा हो जाएगी चिंता ना करें आशिरवाद है अब बताओ जानत हैं बाला जी